जय श्री कल्कि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। डोनाल्ड ट्रंप की जीत तो हो गई, लेकिन इसके पश्चात जो उन्होंने कहा कि अब युद्ध नहीं होगा, क्या वास्तव में ऐसा होगा? क्या युद्ध जितने भी चल रहे हैं सब रुक जाएंगे? तो क्या शांति का युग आने वाला है या इसके पीछे अलग ही खेल चल रहा है? भगवान कल्कि का दिव्य संदेश आने वाली परिस्थितियों को लेकर क्या मिल रहा है, वही आज मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगी। भगवान कल्कि का दिव्य संदेश आने वाले समय को लेकर क्या विषम परिस्थितियां बनेंगी या फिर दुनिया देखेगी सतयुग का नया सवेरा। जिस प्रकार डोनाल्ड ट्रंप ने बड़े-बड़े वादे तो कर लिए कि अब वो युद्ध को रोक देंगे, तो क्या इतने भीषण युद्ध को रोक देना इतना आसान है? भले ही वो फंडिंग रोक दें, भले ही वो घुसपैठियों को अमेरिका में आने से रोक दें, भले ही वो इकोनॉमी को स्ट्रांग बनाने के लिए स्ट्रिक्ट एक्शंस लें अमेरिका के, लेकिन अपना स्वार्थ वो पहले देखेंगे। अमेरिका सुपर पावर बनना चाहता है, हमेशा से है और हमेशा ही रहेगा। इसके लिए उसे किसी भी हद तक जाना पड़े तो वो जाएगा। और इतनी जल्दी युद्ध रोक लेना या युद्ध को रोक देना, चाहे कोई सुपर पावर की ही कितनी बड़ी ताकत क्यों ना हो, सबसे बड़े जो डिवाइन बॉस हैं कलयुग में वो हैं भगवान कल्कि। और उनकी आज्ञा के बिना चाहे कोई कितने बड़े वादे कर ले, एक पत्ता भी यहाँ से वहाँ हो नहीं सकता आज के समय में और आने वाले समय में भी। यानी अगर मैं सारांश निकालूं अपने वीडियो के द्वारा जो आप लोगों तक पहुंचाना चाहती हूं, वो ये कि भले ही कोई कितने भी वादे कर ले, लेकिन ये जो युद्ध शुरू हुआ है इसमें नए-नए फ्रंट और जुड़ते चले जाएंगे। चाइना और ताइवान बाकी है, बिल्कुल तैयारी कर ली है, होगी उनका भी लड़ाई, बहुत बड़ी लड़ाई होगी। इसके अलावा नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया बिल्कुल भिड़ेंगे और बहुत भीषण संग्राम होगा। यानी महासंग्राम की जो तैयारी अभी चल रही है धीरे धीरे, आने वाले समय में वो और भीषण होगी, और अधिक खून बहने वाला है, और अधिक योद्धा मारे जाएंगे, और अधिक विषम परिस्थितियां दुनिया देखेगी। लोगों को लग रहा है बस ट्रंप अब आ गए, उन्होंने शांति का पैगाम दे दिया, जिस प्रकार की नरेंद्र मोदी कहते हैं, और बिल्कुल दुनिया में अब शांति छा जाएगी, ईरान नहीं लड़ेगा, इजराइल अपने युद्ध को रोक देगा और रशिया यूक्रेन भी स्टॉप होकर चुपचाप बैठ जाएंगे। जी नहीं, अमेरिका जो भी हो जाए किसी भी शर्त पर वो अपनी सुपर पावर को किसी भी शर्त से बनाए रखना चाहेगा, चाहे उसके दुश्मन कितने ही देश क्यों ना हो जाए। और उसका सबसे बड़ा बिजनेस क्या है? हथियार बनाना, हथियार को सेल करना, और हथियार कंट्रीज खरीदते हैं किस लिए? चलाने के लिए, उसे यूज़ करने के लिए। तो ये जो वादे हैं, ये वादे अलग समय को दिखला रहे हैं। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरी एनालिसिस यही कहती है कि 2025 से और अधिक विषम परिस्थितियां बनने वाली हैं, युद्ध के शोले और भड़केंगे, आग युद्ध की और ज़्यादा भड़केगी, महाभारत फिर से एक बार बहुत ज़्यादा भीषण रूप में, उग्र रूप में देखने को मिलेगा, क्योंकि भगवान कल्कि की विनाश लीला की आग इतनी जल्दी कमज़ोर नहीं पड़ने वाली, ठंडी नहीं पड़ने वाली, क्योंकि उनकी विनाश लीला का ही एक पार्ट है जो आज युद्ध हो रहा है। क्योंकि अगर युद्ध हुआ नहीं, शांति युग आ गया, तो भगवान कल्कि का मिशन भी अधूरा रह जाएगा, क्योंकि भगवान कल्कि के मिशन का ही ये पार्ट है जो युद्ध आज हो रहा है। तो यही युद्ध जो है आगे चलकर थर्ड वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये जो समय अभी चल रहा है, भले ये भ्रम जाल में उलझ गई है दुनिया, हर कोई चाहता है कि युद्ध रुके, अब अशांति भरा माहौल खत्म हो, शांति भरा माहौल आ जाए, और जितनी जल्दी हो सके कलयुग खत्म हो, विनाश लीला खत्म हो, लोगों का मरना और मारना खत्म हो, और एक शांति भरे माहौल में, एक अच्छे वातावरण में लोग चैन की सांस ले सकें और एक सतयुग का सवेरा आए जो उन्हें हर तरह से सुख प्रदान करे। लेकिन इतनी जल्दी भी नहीं, वो सब कुछ होगा, लेकिन उसके पहले कलयुग में जो अंधेरा छाया हुआ है उसे मिटाने के लिए कलयुगी मनुष्यों को ही भगवान कल्कि तैयार कर रहे हैं। और कौन अपना दोस्त है और कौन दुश्मन, आज हमारे देश को लग रहा है, हमारे देश के प्रधानमंत्री को लग रहा है कि अमेरिका हमारा दोस्त है। जी नहीं, अमेरिका किसी का सगा नहीं है, किसी का दोस्त नहीं है। आने वाले समय में यदि उसे ज़रूरत पड़ी तो वो भारतवर्ष से भी अपनी दुश्मनी निकालने में कोई कोताही नहीं बरतेगा, क्योंकि चाइना और अमेरिका दो ऐसे कंट्रीज़ हैं आज भी वर्ल्ड में जो अपने आप को न सिर्फ सुपर पावर मानते हैं और हमेशा नंबर वन पर ही बने रहना चाहते हैं, बल्कि आने वाले समय में भी बाय क्रुक और हुक वो अपनी नंबर वन की पोजीशन को ख़त्म नहीं होने देंगे, भले वो पूरी दुनिया को ख़त्म कर दें। चाइना बहुत अच्छी तरह से तैयारी कर रहा है ताइवान को ख़त्म करने की, और नॉर्थ कोरिया ने भी कसम खा ली है कि साउथ कोरिया को वो पूरी तरह से ख़त्म करेगा। तो ये जो आने वाले समय में एवं कहा गया है कि जो 57 मुस्लिम कंट्रीज़ हैं उनमें भी आपस में तू तू मैं मैं स्टार्ट हो गई है, लेकिन उसमें जो 13 मुस्लिम कंट्रीज़ है बेहद कट्टर, वो भारतवर्ष के साथ अपनी दुश्मनी को निकालने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हैं। लेकिन समय कुछ अलग इशारा दे रहा है, विश्वगुरु बनना तय है, लेकिन उसके पहले भारतवर्ष को भी इस महायुद्ध में शामिल होना पड़ेगा जो कि 2025 से स्टार्ट होगा और 2032 तक चलेगा, क्योंकि गुरु अतिचारी शनिदेव मीन राशि में जाएंगे और केतु के ऊपर छह ग्रहों की नज़र। तो इसके पश्चात अब दुनिया बंटती हुई नज़र आएगी कौरव और पांडवों के बीच, यानी जो अलग अधर्म के रास्ते पर चलने वाले लोग होंगे वो अलग रास्ता पकड़ लेंगे, जो धर्म का साथ देने वाले लोग होंगे सनातन की रक्षा के लिए, जिस प्रकार सनातन बोर्ड का गठन होने जा रहा है, अब वो कब गठन होता है देखिए, उसमें भी समय लगेगा। तो जो सनातन की राह पर चलने वाले हैं वो अपने अलग रास्ता पकड़ लेंगे। लेकिन दुनिया में शांति युग आएगा, अगर कोई अभी दावा कर रहा है उसके दावे में कितनी सच्चाई, ये आपको 2025 से आने वाला समय बतला देगा। फिलहाल मुझे कुछ भी ऐसा नज़र नहीं आ रहा है जो मैं अपनी एनालिसिस कर पा रही हूँ। यानी युद्ध के शोले और भड़केंगे, नए नए युद्ध के फ्रंट और खुलेंगे, मारकाट दुनिया में और मचेगी, लेकिन जो भक्तगण हैं, जो स्पिरिचुअलिटी को अपने जीवन में अपनाए रहेंगे, जो सही कर्म करेंगे, उन्हें एक प्रोटेक्टिव शील्ड भगवान कल्कि के द्वारा या उन भक्तों के आराध्य के द्वारा डेफिनेटली मिलेगी। लेकिन टफ टाइम उनके जीवन में भी आएगा, लेकिन उस टफ टाइम में से उन्हें रास्ता मिल जाएगा कि वो अपने जीवन में आगे बढ़ सकें। इसलिए धैर्यवान बने रहना है, अपना धैर्य नहीं खोना है। Thank you very much for watching my video.